Hello friends, welcome back to my channel. I am Manoj Kumar और दोस्तों आज बात करेंगे web services के दूसरे टॉपिक की। जैसे कि लास्ट टॉपिक के अंदर हमने बहुत अच्छे से बेसिक टर्म में, लेमैन टर्म में ये समझने की कोशिश की थी कि web services मेरा क्या काम करती है, किस तरीके से web services को किन किन टूल्स पर हम टेस्ट कर सकते हैं, कितने तरीके के मेथड होते हैं, बहुत सारी चीज़ों की जो क्वेश्चनिंग थी, बहुत सारी चीज़ों का जो डिस्कशन था हमने लास्ट वाले सेशन में किया था। पैरेलली हमने ये भी डिस्कशन किया था कि ये मेथड्स किस तरीके से काम करते हैं। तो दोस्तों इसी सीक्वेंस को, इसी सीरीज को आगे बढ़ाते हुए आज बात करेंगे REST और SOAP services के डिफरेंसेस की, कि एक्चुअली दो तरीके की जो मेरी सर्विसेज बनी इनके अंदर क्या डिफरेंस है, कौन सी बहुत ज़्यादा पॉपुलर है, कौन सी बहुत ज़्यादा इजी है, किसको ज़्यादा यूज में लाना चाहिए। तो इन सारी चीज़ों की बात करेंगे दोस्तों आज हम अपने इसी सेशन। तो बिल्कुल टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, सीधे थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करता हूं और लेके चलता हूं दोस्तों वो डिफरेंसेस जो मैंने आपके लिए प्रिपेयर किए, ठीक है। जैसा कि आपको डेफिनेशन से मोटा मोटी लास्ट टाइम भी मैंने आपको बताया था कि SOAP को बोलते हैं सिंपल ऑब्जेक्ट एक्सेस प्रोटोकॉल। नाम अच्छे से याद होगा, मैंने प्रोटोकॉल बताया था। प्रोटोकॉल का क्या मीनिंग था ये भी बताया था कि वो सेट ऑफ रूल्स जो मैंडेटरी हैं किसी भी काम को करने के लिए, ये कुछ उस तरीके से डिजाइंड है मेरी SOAP. लेकिन REST, REST इस तरीके का नहीं है। REST एक तरीके का स्टाइल है, एक स्ट्रक्चर है जिसको जेसन के फॉर्मेट में, एक्सएमएल के फॉर्मेट में, एचटीएमएल के फॉर्मेट में या प्लेन टेक्स्ट के फॉर्मेट में किसी भी तरीके से आप लिखोगे तो दूसरा सिस्टम उसको अंडरस्टैंड भी कर पाएगा और वहां से रिस्पॉन्स भी दे पाएगा। तो फिर भी इन दोनों के बीच में क्या डिपेंडेंसी है, सॉरी क्या डिफरेंसेस है, उसकी बात हम करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं डिफरेंस नंबर वन। क्या लिखा हुआ है? SOAP is a protocol. भाई ये तो हमें डेफिनेशन से ही पता है, तो इसको कहने की तो बात ही नहीं है, ठीक है। और क्या है? It has an official standard. इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है दोस्तों actually it has an official standard का मतलब है कि इसको वो स्टैंडर्ड, वो रूल्स फॉलो करने ही पड़ेंगे जो SOAP यूआई के अंदर होते हैं। जस्ट एन एग्जांपल, मैं आपको कोई SOAP यूआई दिखाता हूँ। SOAP यूआई ये है मेरे पास, इसमें लेट से आ, किसी मेथड को मैं खोल के देखता हूँ यहाँ पर। ये देखिए फॉर एन एग्जांपल, ये जो SOAP यूआई होता है ये तो आपको बखूबी पता है कि ये एक्सएमएल स्ट्रक्चर को बाय डिफॉल्ट सपोर्ट करता है, और भी स्ट्रक्चर को सपोर्ट करता है, पर जो डिफॉल्ट इसका फीचर है वो है कि एक्सएमएल को ये सपोर्ट करता है। अब सपोर्ट करने पे जो इसने बोला है, क्या बोला है इसने? बोला है ऑफिशियल स्टैंडर्ड। ऑफिशियल स्टैंडर्ड का मतलब है कि सबसे पहले आपको एनवलप ही लिखना पड़ेगा, फिर हेडर लिखना पड़ेगा, फिर हेडर के अंदर responsibility, application, request group, security group, और इस तरीके से आपको कुछ-कुछ एलिमेंट्स की इंफॉर्मेशन फीड करके तब आपको अपना हेडर यहाँ क्लोज करना पड़ेगा। उसके बाद आपको हेडर की बॉडी लिखनी पड़ेगी। बॉडी के अंदर आप कुछ-कुछ एलिमेंट लिखोगे, हर एलिमेंट को प्रॉपर क्लोज करोगे, ठीक है, और वैल्यूज को पास करने का भी तरीका है। उसके बाद इसी फॉर्मेट में एक एक करके अपनी चीजों को क्लोज करो। मतलब ये ऑफिशियल स्टैंडर्ड है, ये एक प्रोटोकॉल है, ये एक रूल है कि आपको एक्सएमएल के टैग में ही लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो पहले वाले ऑप्शन का मतलब समझ आया SOAP. तो फिर REST क्या करती है भाई? REST में सिंपल बताया कि नंबर एक तो कोई प्रोटोकॉल नहीं है, एक स्टाइल है, एक स्ट्रक्चर है जिसके अंदर कोई ऑफिशियल स्टैंडर्ड यूज करने की जरूरत नहीं है, जैसा है उस तरीके से। तो कैसा है वो भी समझते हैं। एक ये देखिए, REST के अंदर सिंपली ऊपर नीचे लिख दो, ये पेज साइज मैंने यहां लिखा है, ये स्टार्ट मैंने यहां लिखा है, ये डेट मैंने यहां लिखा है, इनको ऊपर नीचे कर दो, कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। कैसे दिया है, इससे सिंपलेस्ट वे और क्या हो सकता है कि करली ब्रेसेस, ब्रेसल्स ओपन क्लोज करे, डबल कोट्स में कॉलम की वैल्यू दी, डबल कोट्स में उसकी एक्चुअल वैल्यू दी और इसको सीधे पास कर दिया। तो ये एक तरीके का स्ट्रक्चर है, एक स्टाइल है, जबकि इसके दूसरी तरफ एक तरीके का प्रोटोकॉल है, एक ऑफिशियल स्टैंडर्ड है। तो कौन सा सिंपल हुआ भाई? यहाँ देख के ही बहुत ज्यादा हार्डनेस फील हो रही है दिमाग के अंदर कि कैसे कैसे इतनी चीजें पास होंगी, कोई चीज मिस तो नहीं हो जाएँगी। और दूसरी तरफ आप यहाँ देखेंगे तो यहाँ लग रहा है कि भाई ये तो हम अभी तीन कॉलम्स के लिए लिखा है, तीन फील्ड्स के लिए लिखा है, ये तो हम दस के लिए भी लिख सकते हैं, बहुत सिंपल है, ठीक है। तो पहली लाइन क्लियर हुई। दूसरा क्या बोलता है कि भाई आ, ये स्लो है, SOAP जो है वो स्लो है, जबकि REST आपका फास्ट है। क्यों है ऐसा, क्यों है? आंसर हमने पहले ही डिस्कस कर लिया भाई। अगर कोई आ, डेटा का पैकेट, अगर मैं इसको यहां से हिट कर रहा हूं, इस ग्रीन बटन से रन कर रहा हूं, ठीक है, तो क्या हो रहा है, ये इतनी इंफॉर्मेशन पहले क्या कर रहा है, पहले ये इन टैग्स को बंद कर रहा है, इसने कुछ लिखा, मतलब एक लिफाफा बनाया, एक पैकेट बनाया, फिर उसको हेडर के अंदर रखा, एक पैकेट को दूसरे अंदर रखा, फिर इस वाले को क्लोज किया, तीसरे के अंदर रखा, फिर तीसरे के अंदर पैरेलल। मतलब यहाँ पे कुछ ऐसी सिचुएशन दिख रही है डेटा रीड करने में कि एक फोल्डर है, उसके अंदर दूसरा फोल्डर है, फोल्डर के पैरेलल दूसरा फोल्डर है, फिर बाहर एक फोल्डर है। अल्टीमेटली कुछ काइंड ऑफ इस तरीके से कह सकते हो आप, अगर लेमैन टर्म के एग्जांपल में समझाऊं तो कुछ, कुछ इस तरीके से कि आप किसी को गिफ्ट दे रहे हो, जैसे आपने कई बार किसी ओकेजन में फेस, आ, किसी अपने आ, फेस्टिवल में ऐसा किया हो कि किसी को आपने बेवकूफ बनाने के लिए या फन के लिए कुछ ऐसा गिफ्ट रैप किया जिसमें बॉक्स, बॉक्स के अंदर बॉक्स, उसके अंदर बॉक्स, एक कहीं कहीं पे दो बॉक्स, कहीं कहीं पे एक बॉक्स, इस तरीके का आपने प्रैंक जरूर किया होगा। तो ये काइंड ऑफ वही है कि आपने डेटा तो देखिए गिफ्ट तो उसके अंदर निकलेगा, बट एट लास्ट निकलेगा बहुत छोटा सा निकलेगा। इसके अंदर क्या है, इसके अंदर भी इंफॉर्मेशन है, बहुत सारे पैकेट्स हैं जो एक प्रॉपर टैग से ओपन और क्लोज हो रहे हैं। जबकि इसके दूसरी तरफ ये फास्ट है, क्यों? क्योंकि भैया इतनी सी इंफॉर्मेशन लेके जा रहा है। फॉर एन एग्जाम्पल मुझे किसी को गिफ्ट देना है, मैंने रैप भी नहीं करवाया, सिंपली उसको एक पॉलिथीन में curly braces is kind of a polythene और you can say simple wrapping, और उसके अंदर मैंने सिंपल गिफ्ट रख के किसी को दे दिया। तो उसको मेरा डेटा पढ़ने में कितना टाइम लगा? उसको डेटा पढ़ने में बिल्कुल टाइम नहीं लगा, उसने सिंपली पॉलिथीन खोला और मेरा गिफ्ट उसके हाथ में आ गया। बिल्कुल उसी तरीके से यहाँ पे जेसन बहुत लाइट वेटेड है, जबकि ये एक्सएमएल जो है, SOAP जो है, ये हैवी वेटेड है, जिसकी वजह से ये स्लो होता है, ये फास्ट होता है। थर्ड की बात करते हैं, भाई ये एक्सएमएल फॉर्मेट होता है, बिल्कुल ये तो हमें जानते ही हैं। और इधर क्या होता है, इधर आपका जेसन फॉर्मेट होता है। और नॉट ओनली जेसन, आप बहुत सारे फॉर्मेट यूज कर सकते हैं। एग्जांपल दिखाता हूं, पहले, पहले बात करता हूं एक्सएमएल की, कि एक्सएमएल फॉर्मेट जो ये फॉर्मेट है, इसमें आपको पढ़ने में तो आ रहा है, ऐसा नहीं है इनवॉइस डेट ये रही, जीएल डेट ये रही, इनवॉइस क्वांटिटी ये रही, पढ़ने में तो आ रहा है, बट इसको बहुत अच्छे से पार्सिंग करके तभी आप पढ़ सकते हो। जबकि दूसरी तरफ जो जेसन है या कोई और, अभी देखिए यहाँ पे कितने फॉर्मेट सपोर्टेड है, एक्सएमएल, एचटीएमएल, जेसन, जावास्क्रिप्ट और टेक्स्ट। इनमें से किसी भी फॉर्मेट में आप लिखेंगे इजीली रीडेबल है, ऐसे ही सामने देख के पता लग रहा है कुछ स्टार्ट हो रहा है वन, पेज साइज वन, कोई टैग नहीं, कोई कुछ नहीं। तो ये दोस्तों सिंपली रीडेबल होता है बहुत इजीली। कौन सा, REST वाला। SOAP वाले के अंदर मुझे टैग्स को पार्स करना पड़ता है और एक्सएमएल को प्रॉपर पार्सिंग करने के बाद ही पढ़ सकता हूं, तो इसको रीड करना थोड़ा टफ और इसमें रीड करना इजी होता है। और क्या है चौथा वाला डिफरेंस क्या है, कंज्यूम मोर बैंडविड्थ और रिसोर्स। भाई दिखने से ही लग रहा है इतना सब डेटा, इतने पैकेट जाएंगे मेरे रोल होकर के, बाइंड होकर के, तो कहीं ना कहीं मेरे over the internet data size और बैंडविड्थ भी यूज होगी और मेरे रिसोर्सेज भी ज्यादा यूज होंगे, प्रोसेसर की प्रोसेसिंग भी ज्यादा यूज होगी। जबकि दूसरी तरफ सिंपल डेटा को लेके जाने में कोई चैलेंज मुझे नहीं दिख रहा है, ठीक है। इसके बाद क्या है, it contains very heavy payload, big size due to XML protocol. ये बात क्लियर है, कोई कहने के नहीं है भाई। जो पेलोड बन रहा है, जो इनपुट का पूरा पेलोड बन रहा है, वो बहुत हैवी होता है क्योंकि टैग्स में बंद होता है। दूसरे के अंदर ऐसा कुछ नहीं होता है, वेरी लाइट वेटेड होता है, ठीक है।
इसके बाद क्या है, इसके अंदर डिफरेंट डिफरेंट, देखिए REST के अंदर मैंने आपको यहाँ पे बताया था कि REST के अंदर इतने सारे मेथड होते हैं, बाय डिफॉल्ट होते हैं, जबकि SOAP में देखा जाए तो कोई मेथड नहीं होता है, बट फिर भी किसी टूल के अंदर अगर आपको यूज करना पड़े तो आप हमेशा पोस्ट मेथड को ही लेंगे, ओनली पोस्ट। भले ही SOAP यूआई जो है वो डेटा निकाल रही हो, डाल रही हो, अपडेट कर रही हो, कुछ भी कर रही हो, आपको सिंपली पोस्ट ही सेलेक्ट करना पड़ेगा। ठीक है, मेरे ख्याल से अभी तक कोई डाउट नहीं आ रहा किसी भी तरीके का। पॉइंट फाइव जो है वहां तक हमने डिस्कस कर लिया, इवन पॉइंट सिक्स भी डिस्कस कर लिया। पॉइंट सेवन, भाई ये जो सिक्योरिटी है, जो आपका कौन सा, ये जो आपका सिक्योरिटी है कौन सा, SOAP के अंदर जो सिक्योरिटी है उसको बोलते हैं W S security. W S security ये अंदर से ही यूज करता है, इसकी अपनी सिक्योरिटी होती है क्योंकि ये प्रोटोकॉल है। जबकि इसके दूसरी तरफ कोई ऐसी सिक्योरिटी इनबिल्ट नहीं होती है। जिस भी लेयर पे ये काम कर रहा होता है, कौन सा, मेरा REST API जिस भी लेयर पे काम कर रहा होता है, ये उसी की बेसिक ऑथेंटिकेशन को यूज करके बेसिक अंडरलाइन ट्रांसपोर्ट वाली सिक्योरिटीज को यूज करता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, क्या कहता है, it defines many standard that must be followed while using developing. ठीक है, अगर कोई SOAP यूआई डेवलप करनी है तो इसमें बहुत सारे स्टैंडर्ड्स को मुझे फॉलो करना पड़ता है, जिसकी वजह से क्या होता है, डेवलपर SOAP जो बेस्ड मेरी web services है उनको ज्यादातर अवॉइड करते हैं, जबकि इसके दूसरी तरफ REST के अंदर ऐसा कुछ नहीं होता है। तो एज ए डेवलपर मैं भी REST API को ज्यादा प्रीफर करता हूं, और मैं नहीं, बहुत सारी टेक्नोलॉजी में केवल REST API with JSON format लोग ज्यादा प्रीफर करते हैं। ठीक है, इसके अंदर क्या होता है, इसके अंदर रिमोट प्रोसीजर कॉलिंग मेथड होता है। कैसे होता है, हमने सिंपल, मैंने आपको पहले बताया था, मैंने सिंपल एक SOAP, ये मेरी SOAP यूआई है, SOAP API है, मैंने सिंपल एक SOAP API यूज करी, लेकिन उसके अंदर प्रोसीजरल बेस कौन सा, जो मैं बता रहा हूँ आरपीसी रिमोट प्रोसीजर कॉलिंग जो है, देखिए कितने सारे प्रोसीजर्स या कितने सारी मेरी अंदर सर्विसेज जो है वो डाउनलोड हो गई हैं। तो ये काम करता है मेरा किस पर, आरपीसी कॉलिंग मेथड पर, और ये किस पे काम करता है, ये यूआरएल पर काम करता है। ठीक है, इसके दूसरी तरफ रेस्पॉन्स नॉट इजीली रीडेबल, ये हम डिस्कस कर चुके हैं ऑलरेडी। रीडेबल नहीं होता है क्योंकि पास करना पड़ता है, एक्सएमएल फॉर्मेट होता है, जबकि इसमें प्योरली रीडेबल रहता है, इजीली अंडरस्टैंडेबल होता है। इसके बाद ये यूज करता है S T P, H T T P, S M T P और एफ टी पी प्रोटोकॉल। ठीक है, जबकि ये सिंपली क्योंकि यूआरएल बेस्ड है, यूआरएल से ही चलता है, कुछ भी डाउनलोड नहीं करता है, सिंपली ये यूज करता है कौन सा, एच टी टी पी प्रोटोकॉल।
और इसके बाद क्या लिखा हुआ है, SOAP can not use REST. Okay, ये भी एक पॉइंट है कि जो SOAP मेरी एपीआई है, ये जो SOAP मेरी एपीआई है, ये कहीं पे भी REST API को इनबिल्ट कॉल नहीं कर सकती, जबकि दूसरी तरफ REST API के अंदर ये कैपेबिलिटी होती है कि अगर उसे किसी मोमेंट पर कोई SOAP बेस्ड एपीआई कॉल करनी है तो वो इंटरनली उसको कॉल कर सकता है। ठीक है, इसके बाद कुछ कुछ पॉइंट और लिखे हुए हैं। डेवलपर्स ज्यादा प्रिफर्ड करते हैं किसको, REST को, SOAP को कम प्रिफर करते हैं। जावास्क्रिप्ट के थ्रू अगर कॉलिंग करना है तो SOAP यूआई को, SOAP एपीआई को कॉल करना बहुत डिफिकल्ट है, जबकि दूसरी तरफ REST API को कॉल करना बहुत ज्यादा इजी है। साथ में एक कॉमन पॉइंट लिखा हुआ है, ये डिफरेंस नहीं है दोस्तों, ये कॉमन पॉइंट है कि SOAP हो या रेस्टफुल वेब सर्विस हो, दोनों प्रोग्रामिंग लैंग्वेज से इंडिपेंडेंट है, किसी भी प्लेटफॉर्म पर एग्जीक्यूट होने के लिए भी इंडिपेंडेंट है। दोनों की कोई डिपेंडेंसी नहीं है कि पर्टिकुलर लैंग्वेज पे चलेगी। मे भी हो सकता है कि आपकी जो SOAP यूआई है वो किसी जावा में आपके इनेबल्ड हो या Oracle में इनेबल्ड हो, पाइथन आपका पाइथन के थ्रू आप अपनी जो SOAP या REST जो वेब सर्विस है उसको इन्वोक कर रहे हो, तो किसी भी तरीके से प्लेटफॉर्म की डिपेंडेंसी नहीं है और लैंग्वेज की डिपेंडेंसी नहीं है। तो मेरे ख्याल से यहाँ पे दोनों SOAP की और REST की जो डिफरेंसेस हैं वो हमने इजीली अंडरस्टैंड कर लिए। आगे से के सेशंस को दोस्तों जरूर देखिएगा, जहां पर मैं लेके चलूंगा आपको किसके साथ, REST बेस्ड वेब सर्विस के साथ, और सारे के सारे patch, delete, put, post, get सारे मेथड यूज करवाऊंगा और इजीली इसको अंडरस्टैंड करेंगे। इसके बाद बात करेंगे SOAP बेस्ड वेब सर्विस की। तो इसी तरीके से दोस्तों वीडियोस को देखते रहिए, दोस्तों में फ्रेंड्स में इन, इन चीज़ों को शेयर करते रहिए, खासकर से उनके लिए जो लर्न करना चाहते हैं, बेसिक चीज़ों को सिंपलेस्ट वे में लर्न करना चाहते हैं, उनके साथ शेयर जरूर कीजिए। अपने भाई के काम को सपोर्ट करने के लिए, मोटिवेट करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। दोस्तों फिर से मुलाकात होगी इसी वेब सर्विसेज के डिस्कशन के अगली सीरीज में। सो दोस्तों इसी तरीके से जुड़े रहिए। अभी के लिए दीजिए मुझे इजाज़त। Thank you so much.